हे फ्रेंड्स, तो आज बात करेंगे एमसीयू की चल रही काफी दमदार थियरी के बारे में, जो थियरी टोनी स्टार्क से लेकर radioactive spider और एमसीयू के यूनिवर्स में ऑस्कॉर्प के ना होने की एक्सप्लेनेशन देती है, जिसे सुनकर आपका भी दिमाग खराब हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, तो इस थियरी के जरिए हमें पहले तो यही एक्सप्लेन किया गया है कि टोनी स्टार्क की टेक के चलते एमसीयू के अंडर कुछ विलेंस भी क्रिएट हुए, जिनमें सबसे पहला नाम मिस्टीरियो का तो निकल कर आएगा ही, साथ ही साथ वॉल्चर और अल्ट्रॉन जैसा दमदार विलन भी स्टार्क इंडस्ट्री से ही निकला है। बाकी जस्टिन हैमर और ओबदेन स्टेन से रिलेटेड जो कोई भी कनेक्शन है उसे आयरन हार्ट की सीरीज में कंटिन्यू किया जाएगा, यानी कि एमसीयू के फ्यूचर में, जिस पर अभी बात कर कर कोई मतलब नहीं बनता। बाकी इस थियरी के दावे की बात करें तो न्यू रॉकस्टार वालों का ये दावा radioactive spider को लेकर है, जिसके काटने से पीटर पार्कर स्पाइडरमैन बना था, जिसकी बाकी की ओरिजिन तो हमने दी अमेजिंग स्पाइडरमैन और सैम राइमी के यूनिवर्स में देख रखी है कि वो radioactive spider Oscorp enterprises से बिलोंग करता है, लेकिन एमसीयू के यूनिवर्स में ऑस्कॉर्प फिलहाल तो एग्जिस्ट नहीं करता Spiderman no way home film की वजह से, जिस फिल्म में नॉर्मन ने खुद अपने मुंह से इस यूनिवर्स में आने के बाद ये बात कंफर्म की है कि यहाँ उसके एड्रेस पर ना तो उसका घर है और ना ही उसकी बनाई गई ऑस्कॉर्प कंपनी, जो कि असल में इस यूनिवर्स में एग्जिस्ट नहीं कर रही। तो फिर कंफ्यूजन यही निकल कर आती है कि अगर इस यूनिवर्स में ऑस्कॉर्प इंडस्ट्री नहीं है तो फिर टॉम हॉलैंड के पीटर पार्कर को किस स्पाइडर ने काटा है। वेल, तो उसका जवाब स्टार्क इंडस्ट्री में ही छुपा हुआ है। अगेन इस थियरी के चलते कि वो radioactive spider इस यूनिवर्स में स्टार्क इंडस्ट्री ने बनाया था। बाकी पीटर डिज्नी एक्सपो की तरह इस यूनिवर्स में स्टार्क इंडस्ट्री के एक्सपो में जाता रहता है, जिसकी झलक हमने आयरन मैन 2 फिल्म में देख ली है। तो शायद उसी किसी इंसिडेंस में उसे स्टार्क की लैब से radioactive spider ने काटा होगा, इसलिए शायद स्टार्क इंडस्ट्री उस पर काफी करीब से नजर रख रही थी, जिसकी डिटेल टोनी स्टार्क के पास पहले से ही सिविल वॉर में रेडी थी कि असल में पीटर कौन है और उसका पास है क्या। इसलिए हमने होम कमिंग फिल्म में उसे टोनी स्टार्क के ही अंडर काफी ज्यादा देखा है, जिसे टोनी स्टार्क अपने अंडर रखकर बिल्कुल गार्डियन की तरह ट्रीट करता है, ताकि पीटर कोई भी गलती बिल्कुल भी ना करे। तो हो सकता है कि कहीं ना कहीं टोनी स्टार्क को ये बात पता थी कि उन्हीं की इंडस्ट्री से पीटर असल में स्पाइडरमैन बना है। ऐसे में रिस्पॉन्सिबिलिटी टोनी स्टार्क की ही बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। वेल, अब ये थियरी एमसीयू के यूनिवर्स में कितनी ज्यादा परफेक्ट बैठती है उसका अंदाजा तो मुझे नहीं है, लेकिन हाँ थियरी बहुत ज्यादा दमदार है, जिसे हो सकता है कि पूरी तरीके से एक्सप्लोर एमसीयू की ही आ रही सीरीज स्पाइडरमैन फ्रेश एयर में कर दिया जाएगा, जो एनिमेटेड सीरीज असल में टॉम हॉलैंड के यूनिवर्स के स्पाइडरमैन की ओरिजिन हमें एक्सप्लेन करेगी, जिसे लेकर अब आप अपनी राय मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं, क्योंकि अब वक्त है वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। मैं हूं अजीज शेख, मिलूंगा आपसे जल्दी दूसरी किसी ऐसे और इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ। Till then bye.